आइए शुरू करते हैं lesson number three in the zoo, चिड़ियाघर में। चिड़ियाघर चिड़ियाघर उस जगह को कहते हैं कि जहाँ पे जानवरों को रखा जाता है, उसे इंग्लिश में ज़ू कहते हैं। Last Sunday the weather was cloudy. आखिरी इतवार को मौसम, the weather मौसम, क्लाउडी, क्लाउडी यानी धुंधला, बादलों से घिरा हुआ। तो आप ये माना इसका लगा सकते हैं पिछले इतवार को मौसम बादलों से घिरा हुआ था, धुंधला था। Arun along with his younger sister Neha visited the zoo. Arun अपनी अरुण अपनी छोटी बहन नेहा के साथ चिड़ियाघर देखने गया। विजिट देखने गया, ज़ियारत करना, देखना, दीदार करना। विजिटेड देखने गया। As they reached the main gate of the zoo, जैसे ही वो चिड़ियाघर के मेन गेट पे पहुँचे, they saw a huge crowd, उन्होंने एक बड़ी भीड़ देखी। ह्यूज यहाँ पे वसी, फैला हुआ किसी चीज़ को कहते हैं, तो यहाँ एक बड़ी तादाद, यानी उन्होंने एक बड़ी भीड़ देखी, यानी ये लगा सकते हैं सीधा साधा कि उन्होंने बहुत भीड़ देखी। Some people were buying entrance tickets while others were relaxing in the shade of the trees. तो कुछ लोग दाखिला टिकट्स, प्रवेश टिकट ख़रीद रहे थे। एंट्रेंस यानी प्रवेश, अंदर जाने के लिए दाखिला टिकट्स या प्रवेश टिकट्स खरीद रहे थे, जबकि दूसरे लोग पेड़ों के छाया में, साए में आराम कर रहे थे। As they enter the zoo, जैसे ही वो चिड़ियाघर में दाखिल हुए, अंदर गए। नेहा, नेहा ने कहा, I am scared to go inside the zoo. मैं चिड़ियाघर में जाने से डर रही हूँ या डर लगता है मुझे। Don't you think we may be attacked by the animals of the zoo? क्या तुम नहीं सोचते हो हम पर चिड़ियाघर का, चिड़ियाघर के जानवर हमला कर सकते हैं? क्या तुम नहीं सोचते हो कि हम पर चिड़ियाघर के जानवर हमला कर सकते हैं? अरुण, अरुण ने कहा, डोंट वरी नेहा, नेहा फिक्र मत करो। In the zoo some animals are kept in the cages and some are kept in the area surrounded by the barrier. In the zoo या चिड़ियाघर में सम एनिमल्स कुछ जानवर आर केप्ट। देखिए ये हेल्पिंग वर्ब जैसे is, am, are, was, were, E T C, इनके बाद अगर वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है तो वो पैसिव होते हैं। पैसिव यानी उनका ट्रांसलेट इस तरह होगा, जैसे खाया जाता है, रखा जाता है, पिया जाता है। तो यहाँ पे ट्रांसलेट होगा some animals are kept in the cages, कि कुछ जानवर रखे हुए हैं पिंजरों में, यानी कुछ जानवर पिंजरों में हैं। And some are kept in the area surrounded by the barrier, और कुछ जानवर ऐसी जगह में हैं, एरिया ऐसी जगह में रखे हुए हैं, यानी ऐसी जगह में हैं, सराउंडेड जो घिरी हुई है बाय द बैरियर, बैरियर से चारों तरफ मतलब जाल लगा हुआ है, बैरियर। कुछ जानवर ऐसी जगहों में रखे हुए हैं जो बैरियर से घिरी हुई है। Look there are so many animals here, देखो यहाँ कितने सारे जानवर हैं। तो नेहा बोली, ओ यस, अरे हाँ, I want to see a giraffe first, where is the giraffe. अरे हाँ, I want to सी, मैं देखना चाहती हूँ एक जिराफ पहले, यानी मैं पहले जिराफ देखना चाहती हूँ। जिराफ कहाँ है, where is the giraffe, giraffe कहाँ है। तो अरुण कहा, सी देखो, the giraffe is near the fence, कि जिराफ फेंस के पास है। फेंस यानी मेड़ किसी चीज़ की, जैसे जानवरों के चारों तरफ जो घेरे बनाए जाते हैं जाल के बंधे हुए तार ईटीसी, उसको फेंस कहते हैं। देखो जिराफ फेंस के पास है। It has a long neck, long माने लंबी, नेक माने गर्दन, हैज़ माने रखता है, यानी उसके पास एक लंबी गर्दन है या उसकी लंबी गर्दन है। नेहा, नेहा ने कहा, brother look at the monkeys, बंदरों को देखो। अरुण, अरुण ने कहा, yes the monkeys are swinging up and down the trees, हाँ बंदर ऊपर नीचे पेड़ों पर झूल रहे हैं। स्विंग ये झूला झूलना, स्विंगिंग झूल रहे हैं, अप एंड डाउन ऊपर नीचे पेड़ों पर झूल रहे हैं। Neha, oh my god look at the tiger, tiger को देखो, चीते को देखो, टाइगर चीता। Arun, it is on the rock, rock माने चट्टान, it is on the rock वो चट्टान पर है। Neha, look brother the tiger is coming down the rock, भाई देखो चीता चट्टान से नीचे आ रहा है। It has stripes on its body, its यानी उसके जिस्म पर, on its body, it has वो रखता है पट्टियाँ अपने जिस्म पर, यानी उसके जिस्म पर पट्टियाँ हैं।
Where is the lion? शेर कहाँ है? Arun, see the lion is in front of its den. Den माने गुफा। देखो शेर अपनी गुफा के सामने है। शेर अपनी गुफा के सामने है। It looks so powerful. वो कितना ताकतवर दिखता है। It looks so powerful. वो कितना ताकतवर दिखता है। It is sleeping. वो सो रहा है। Neha, wow look at the peacock. Wow मोर तो देखो। Arun, it is dancing in the garden. वो बगीचे में नाच रहा है। नेहा, नेहा ने कहा, look at those yellow birds there. उन पीले परिंदों को देखो। येलो बर्ड्स देयर, वहाँ, देयर माने वहाँ, वहाँ पीले परिंदों को देखो। Arun, yes those birds are flying over the trees. Flying उड़ रहे हैं, बर्ड्स, those माने वो, <clears throat> दीज माने ये, दूज माने वो। हाँ वो परिंदे, वो पक्षी दरख्तों पर, पेड़ों पर उड़ रहे हैं। Can you see a baby deer behind the tree? Deer माने हिरन, बेबी डियर यानी हिरन का बच्चा। क्या तुम एक हिरन के बच्चे को पेड़ के पीछे देख सकते हो? उसने, उसने अपनी बहन से कहा। तो यहाँ ट्रांसलेट होगा, क्या तुम एक हिरन के बच्चे को पेड़ के पीछे देख सकती हो? तो नेहा ने कहा, ओ यस, अरे हाँ। And look there is a family of zebras. और देखो जेब्रा का परिवार है। और देखो वो जेब्रा का परिवार है। अरुण, यस डियर, हाँ मेरी प्यारी बहन। The baby zebra is playing between the mother zebra and the father zebra. हाँ जेब्रा का बच्चा अपने जेब्रा माँ और जेब्रा बाप के बीच में खेल रहा है। They all have black and white stripes on their bodies. Body का प्लूरल है, बॉडीज। They all have, वे सब रखते हैं काली और सफ़ेद पट्टियाँ अपने जिस्मों पर, यानी उनके जिस्मों पर सफ़ेद और काली पट्टियाँ हैं। They saw other animals too and enjoyed very much. उन लोगों ने यानी नेहा और अरुण ने दूसरे जानवर भी देखे और बहुत मज़ा किया। When it was evening, जब शाम हो गई, they came out of the zoo, वे चिड़ियाघर के बाहर आए, एंड बोर्डेड द बस, और बस पर सवार हो गए।
एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं। Answer the following questions. नीचे आने वाले सवालों के जवाब दीजिए। पहला सवाल, What was the weather like? मौसम किस तरीके का था? देखिए, हम जवाब की आसानी के लिए स्टोरी को आपके सामने रखते हैं। तो यहाँ पे आपका पहला सवाल यहाँ से हल हो जाएगा। The weather was cloudy. पूछना है कि मौसम किस तरीके का था, तो यहाँ से बेहतर है कि the weather was cloudy, यानी मौसम धुंधला था, बादलों से घिरा हुआ था, धुंधला था, अब्र आलूद था। अब दूसरा सवाल की तरफ हम बढ़ते हैं। दूसरा सवाल ये है कि Where was the giraffe? Where माने कहाँ, वाज था, जिराफ कहाँ था? तो वो कह देंगे जिराफ कहाँ था। आप यहाँ से इसका जवाब दे सकते हैं। देखिए सबसे नीचे लाइन में the giraffe was near the fence, तो वहाँ पे तो इज़ है, लेकिन आप सवाल का जब जवाब देंगे तो सवाल के हिसाब ही से देंगे। जब पास्ट में पूछा गया तो जवाब भी पास्ट ही में होगा। The giraffe was near the fence, यानी जिराफ फेंस के पास था। अगला सवाल, Which animal has a long neck? कौन से जानवर के पास लंबी गर्दन है, यानी किस जानवर की लंबी गर्दन होती है? तो अभी जिराफ के बारे में पढ़ चुके हैं, तो यहाँ पे ला सकते हैं the giraffe has a long neck. The giraffe has a long neck, giraffe के पास लंबी गर्दन होती है। D, What were the monkeys doing? बंदर क्या कर रहे थे? तो इसका जवाब यहाँ से देंगे। दूसरी लाइन देखिए, the monkeys आ रहे हैं यहाँ पे, लेकिन आप वर लाएंगे। The monkeys were swinging up and down the trees, यानी बंदर पेड़ों पर ऊपर नीचे झूल रहे थे। अगला सवाल E, Where was the lion? शेर कहाँ था? तो आप इसका जवाब यहाँ से देंगे, the lion was in front of its den.
यहाँ भी इसकी जगह वॉज लगेगा। The the lion was in front of its den. शेर अपनी गुफा के सामने था।
अगला सवाल, Name the animals who have stripes on their bodies. उन जानवरों के नाम बताइए जिनके जिस्मों पर पट्टियाँ होती हैं। तो आप पढ़ चुके हैं, वो सिर्फ दो ही जानवर थे, तो यहाँ दो नाम रख देंगे, the tigers and the zebras. अगली सवाल की तरफ बढ़ते हैं। Was the deer in front of the tree or behind the tree? क्या हिरन का बच्चा पेड़ के सामने था या पेड़ के पीछे था? देखिए, तो आपको यहाँ पर बस इतना करना है, डियर बिहाइंड the tree लिखा हुआ है, तो यहाँ पे the deer was behind the tree कर देंगे, बस ये आपका जवाब हो जाएगा।
अगला सवाल, were the bird sitting on the tree? क्या पक्षी पेड़ों पर बैठे हुए थे? नहीं, वो तोड़ रहे थे, आपने पढ़ा था। तो आप इसका जवाब यहाँ से देंगे, the birds are की जगह were flying over the trees, पक्षी पेड़ों पर उड़ रहे थे। अगला सवाल और लास्ट सवाल ये है, what was the baby zebra doing? यानी ज़ेबरे का बच्चा जो था वो क्या कर रहा था? तो आप इसका जवाब यहाँ से देंगे। देखिए,
the baby zebra इसकी जगह was playing between the mother zebra and the father zebra, यानी वो अपने अपनी माँ ज़ेबरा और अपने बाप ज़ेबरा के बीच में खेल रहा था।
अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दें।